नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Redmi note 10 Pro Max में या फिर Redmi Note 10 है आपके पास, तो उसमें आप यहाँ पे message setting kaise kar सकते हैं। तो यहाँ पे मैसेज बॉक्स पे आप जाएंगे और मैसेज बॉक्स पे जाने के बाद इस टाइप से ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पे आप इसकी सेटिंग करने के लिए थ्री डॉट पे जाएंगे और यहाँ पे आपको इस टाइप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो मार्क ऑल एस रीड, मतलब इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सारे मार्क हो जाएंगे, जैसे कि सब आपने रीड कर रखा है। क्योंकि यहाँ पे जब आप बैक कर देते हैं और यहाँ पे जैसे कि ये नंबर्स दिख रहे हैं ना, और यहाँ पे 500-600 नंबर्स हो जाते हैं, तो वो नंबर्स दिखने बंद हो जाएंगे अगर आप ये वाला चूज़ कर देते हैं तो। और यहाँ पे डिवाइस पेयरिंग का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ से आप किसी का डिवाइस अपने साथ पेयर कर सकते हैं क्यू आर कोड स्कैन करके। और यहाँ पे आप चूज़ थीम कर सकते हैं, मतलब आप यहाँ पे डार्क मोड में करना चाहते हैं तो डार्क मोड में अपना ये करके ओके कर देंगे तो डार्क मोड में हो जाएगा आपका मैसेज बॉक्स। और यहाँ पे लाइट मोड करना चाहते हैं तो लाइट मोड आप कर सकते हैं इस टाइप से। और यहाँ पे अगर आपको स्टार्ट करना है तो यहाँ पे कोई भी जो मैसेज वगैरह है उस पर आप क्लिक कर देंगे, अभी तो नहीं है यहाँ पे, तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे तो स्टार्ट मैसेज आपके आ जाएंगे जो आपने स्टार्ट ऐसे करके कर रखे हैं तो ठीक है। इसके बाद बैक कर देंगे। तो वो इसलिए होता है कि कुछ स्पेशल मैसेज इसमें खो जाते हैं ना, तो स्टार्ट कर देंगे तो वो आपको हाईलाइट होते रहेंगे। अचीव का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पे अचीव में कर देंगे तो यहाँ पे एक सेक्शन होगा, तो उसमें आपके यहाँ पे भीड़ में कोई एप्लीकेशन जो मैसेज वगैरह है वो नहीं खोएंगे, आपका यहाँ पे अचीव वाले में चला जाएगा। तो यहाँ पे स्पेशली एक जगह हो जाती है कि जहाँ पे आपके स्पेशल मैसेजेस वगैरह आ जाते हैं और वो हमेशा पड़े रहते हैं यहीं पे, और यहीं से आप उसमें कन्वर्सेशन कर सकते हैं। तो ये अचीव का ऑप्शन है। स्पैम एंड ब्लॉक का ऑप्शन है ये। और यहाँ पे आपने कोई भी नंबर को स्पैम कर रखा है या फिर ब्लॉक कर रखा है तो यहीं से जाके उसको अनब्लॉक कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पे बैक कर देंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेटिंग का। सेटिंग पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको और भी ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे चैट फीचर। यहाँ से जाके आप चैट फीचर में से यहाँ पे वेरीफाई योर नंबर कर सकते हैं, इनेबल चैट फीचर कर सकते हैं, मतलब चैट फीचर जो वाईफाई डेटा वगैरह होता है वो सब आपको अवेलेबल देखने को मिलेगा मैसेज बॉक्स में। और सेंड रीड रिसिप्ट्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जैसे कि आपका यहाँ पे किसी ने मैसेज पढ़ लिया तो वहाँ पे पहुँच गया है, यानी कि तो वहाँ पे ये शो कर जाएगा आपको यहाँ पे, ठीक है। और show typing indicator, अगर अगला बंदा आ, कुछ टाइप कर रहा है तो आपको यहाँ पे ऑप्शन ऊपर देखने को मिल जाएगा टाइपिंग, तो यहाँ पे आपको टाइपिंग देखने को मिल जाती है, ठीक है।
और auto download file receive data, इसको यहाँ पे ऑटोमेटिक डाउनलोड फाइल वगैरह आप कर सकते हैं। तो इसको आप आ, कितने एमबी का यूज़ करना चाहते हैं तो इस पर आप क्लिक कर लेंगे और इसके बाद बैक कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे बैक कर देना है। नोटिफिकेशन का ऑप्शन आता है तो नोटिफिकेशन पे आप क्लिक करेंगे तो शो नोटिफिकेशन आप ऑन रहने देंगे ताकि आपको नोटिफिकेशन शो होता रहे मैसेज का। और यहाँ पे अलाउ नोटिफिकेशन बैज, नोटिफिकेशन का जो बैज है अगर आपको चाहिए रेड कलर की जो डॉट्स आते हैं वो आप यहाँ पे ऑन रहने देंगे। और अलाउ फ्लोटिंग नोटिफिकेशन, अगर इसको आप अलाउ करते हैं कि ताकि आपका यहाँ पे फ्लोट करता रहे नोटिफिकेशन तो इसको आप अलाउ कर सकते हैं। लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन के लिए आप इसको अलाउ कर सकते हैं, लॉक स्क्रीन पे ये मैसेज आपको शो करेगा। और प्लेइंग साउंड, तो यहाँ पे इसका जो साउंड है वो आप ऑन रहने देंगे। वाइब्रेशन चाहिए तो आप वाइब्रेशन ऑन रहने देंगे, अदरवाइज़ यहाँ से ऑफ ऑफ भी कर सकते हैं इसका साउंड और वाइब्रेशन। ठीक है, तो ये साइलेंट हो जाएगा। और शो नोटिफिकेशन तो यहाँ पे ऐसे रहने देंगे। और इनकमिंग मैसेज पे जाके आप यहाँ पे इसका साउंड चेंज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे इसका साउंड यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, वाइब्रेशन ऑफ कर सकते हैं, या फिर आपका ऑन लॉक स्क्रीन पे आपका इस किस टाइप का मैसेज होता है तो don't show notification at all इस पर क्लिक कर देंगे तो नोटिफिकेशन शो नहीं करेगा लॉक स्क्रीन पे, इस पर कर देंगे तो इस टाइप से शो करेगा। और इतना करने के बाद यहाँ पे आप बैक कर देंगे और इनकमिंग मैसेज का ऑप्शन आ जाता है, ये तो आपका बता ही दिया है मैंने। और यहाँ पे अदर नोटिफिकेशन का ऑप्शन आ जाता है, इस पर क्लिक करेंगे तो सेम चीज़ यहाँ पे भी है अदर नोटिफिकेशन के लिए। और additional setting in the app, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी वही चीज़ आ जाएगी जो आप स्टार्टिंग में आई थी। तो नोटिफिकेशन हो गया है, बबल चाहिए तो बबल को आप यहाँ पे ऑन कर सकते हैं, तो एक छोटा सा बबल यहाँ पे आ जाता है और ये ओपन हो जाता है। और इसके बाद बैक कर देंगे। Here outgoing message sound, outgoing जो मैसेज चला जाता है तो टिंग से आवाज़ आती है ना, उसको आप यहाँ से ऑफ़ कर सकते हैं या फिर ऑन कर सकते हैं अपने हिसाब से। मैसेज ऑर्गेनाइजेशन यहाँ पे क्लिक करके व्यू मैसेज बाय कैटेगरी, आप यहाँ पे कैटेगरी वाइज भी मैसेज कर सकते हैं, व्यू कर सकते हैं, जैसे कि आपका कुछ यहाँ पे सोशल मीडिया का हुआ या फिर कोई प्राइवेट हुआ या कुछ इस टाइप से। और प्राइमरी कैटेगरी व्यू पे आप क्लिक कर सकते हैं, या जैसे कि पर्सनल हुआ, ट्रांजैक्शन हुआ या ओ टी पी एस हुआ या फिर ऑफ़र वाले हुए, तो यहाँ पे कुछ पर्सनल कर देंगे, प्राइमरी कर देंगे पर्सनल को, और यहाँ पे इसको छोड़ देंगे और इसके बाद बैक कर देंगे। और इसके बाद योर करंट कंट्री, आप इस पर क्लिक करके अपना जो कंट्री है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर ऑटोमेटिक डिटेक्ट पे रहने देंगे, आपके लोकेशन के हिसाब से ये कंट्री देख लेगा। और इसके बाद सजेशन इन चैट, इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको क्या-क्या सजेस्ट करना चाहिए आपके जो स्मार्ट रिप्लाई हैं, जैसे कि आपने कुछ लिखा तो ऑटोमेटिक thanks लिखा आ जाता है, तो thanks पे आप क्लिक कर देते हो वो टाइप हो जाता है thanks thumbnail, thumbnail के साथ। तो आपको इसे ऑन रखना है और ये सजेस्ट एक्शन पे आपको ऑन रखना है, इसको भी ऑन रखेंगे ताकि आपको स्टिकर वगैरह सजेस्ट करता रहे। और ये वाला ऑप्शन भी आप ऑन रख सकते हैं। इसके बाद बैक कर देंगे और इसके बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक प्रीवियस का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करेंगे और शो ऑल प्रीवियस, और इसको आप यहाँ पे छोड़ देंगे और यहाँ पे इसके बाद बैक कर देंगे। स्पैम प्रोटेक्शन पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसको ऑन कर देंगे। ये सबसे ज़रूरी चीज़ है ताकि यहाँ पे जो स्पैमिंग, अ, जो होते हैं ना आपके फ्रॉड वगैरह आपके मैसेज के साथ होते हैं, तो वो आपका यहाँ पे डिटेक्ट कर ले और इससे स्पैमिंग से आप बच सकें। इतना कर लेंगे और बाकी चीज़ें आपको करने की ज़रूरत नहीं है। ये फुल सेटिंग मैंने आपको बता दी है आपके मैसेज की। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।